पुल्बा मा शहीदों ने श्रधांजली माटे बेंगलोर ना बेंगलोर ना बेंड मास्तर ये माटी यातरा शरू करीशे जे कच्छ मा आवई पोहुचिय ती। पुल्वामाना शहिदोना गाम मा जही माटी एकत्र करी शहिदोना वतननी माटी थी। पुल्वामामा भारतर नो नक्षो बनावानी नेम व्यक्त कराई छे। मोड बैंगलोर ना ने हाल मा ओरंगबाद मा रहता युवान उमेज गोपी ना जादवे आ माठी यात्रानो संकर प्रिदो शे तेवोए आ माठी पुतानी कार ने संपुना आर्मी नी जेम तैयार करी तेना पर विविद स्लोगन लख्या शे उमेज जादवे जनावी हतु के तेवोए नौमी एप्रिल ना बैंगलोर थी यात्रा शरू करी हती अत्यार सुधी मा तेवो करनाटक, केरड, गोवा, पॉंडी, चरी, मध्य प्रदेश, गुजराद मा थी पसा थाई हवे राजस्थान जही रहा शे चवद में फेबरु आरी ना पुल्वा मा वर्सी छे त्यारे त्यारे त्यां पहुंची ने सहीदोना घरनी माटी थी भारतनों लक्सो बनावा माउसे आवता वर्से नौमी एप्रिल ना कच ना रण मा सर्दार पोस्ट खाते आयातरा समाप्त थासे एक वर्स दर्म्यान तियो आखा भारतनी खुंदी वर्से आने शहीदोना घरनी मुलाका एतलाई तेमना वतानेनी माटी एकत्र करवाना छे कर्चमा तेओ आवी पहुंसता कच्छी होए उमेश भाई ने मिठलो आवकार अपवा साथे देश भक्तिनी आभावनाने बिर्दावी हती सीर पी एफे पन आमाटे मंजूरिया पीशे देश भक्तिनी आभावना खरेकर बिर्दावा लायक छे सबसे पहले सभी गुजरात वाजियों का मेरे सबसे नमस्कार और मेरा नाम हुमेश गोपिना जाद हूँ मैं और अरंग बाद महरास्टर को हूँ लेकिन 16 साल से बैंगलोर में हूँ तो मैं ये बैंगलोर से चालू किया जितने भी पुल्वामा के जो शहीद है सब के घर पर में जा रहा हूँ और सिर्फ पुल्वामा के शहीद ने लेकिन हर एक स्टेट और हर एक युनियन ट्रीटिस में शहीद है उनके घर से में मिटी लेके एक भारत का पहला इंडिया मैप बनेगा पुल्वामा में ये प्रतिक की हम सब एक है और भारत के मिटीक का एक सम्मान है तो मैं अब तक करनाटक, केरल, तमिलनाडू, गोवा, पॉंडेचरी, महाराष्ट, मध्यप्रदेश, गुजराथ, सिल्वास, दमन अब यहां से राजस्तान जाओंगा और 14 फेवरिरी 2020 को पुल्वामा का जो एक साल है वहाँ पर ये एंड होगा और अगले साल 9 अप्रिल को रनफ कच में जो सरदार पोस्ट है वहाँ पर ये यात्रा मेरी संपन होगी तो ये एक भावना है कि कौमन आदमी देश के लिए क्या करना चाहता है और ये non-political है, crowdfunded है, बहुत सारे लोगों ने मुझे support किया है और कर रहे है तो लेकिन आज तक मैंने भीख मांगी नहीं है, ना मेरा कोई NGO का support है, ना कोई sponsor है लेकिन ये बुलना चाहता हूँ कि हम सब एक है और देश के लिए सभी लोगों ने शहीद और हर एक पुलिस डिपार्टमेंट, आर्म फोसेज और पैरमिल्टरी फोसेज के लिए एडलिज जैहिंद और देश के प्रती एक respect होना चाहिए, ये भावना से मैं निकला हूँ और ये है कि कौमन आदमी की जो परिस्तिती है जो लोगों ने समझनी चाहिए कि हम भी देश के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं और ये कहीं न कहीं आना चाहिए तो ये एक प्रयास है मैं मुजिशन हूँ, मेरा बैंगलोर में मुजिश स्कूल चलता है और आर्टिस कम्मुनिटी कभी जाद भेद नहीं देखते और आर्म फोसेज भी वो चीज नहीं देखते तो ये दोनों का एक मिलान है कि हम सब भारत के लिए एक है जय हिन जय बारत